Hello everybody, welcome to Divinely Guided 7777. Here I come with the message of the day. Let's see कि आज का मैसेज किसके लिए है, किस एनर्जी में है, किस तरह का है। ये एक शॉर्ट वीडियो होती है, अगर आप मॉर्निंग में देखेंगे तो ये आपके लिए एक गाइडेंस है और अगर आप एंड ऑफ द डे देखेंगे तो ये आपके लिए डे रिफ्लेक्शन होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा। वैसे ये मैसेज ऑफ द डे है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपके लिए गाइडेंस का सबब ज़रूर बनेगा। चलिए, <clears throat> मेरी आपसे गुजारिश होगी कि इसको शाम में या रात में भी एक दफ़ा देख लिया करें ताकि आपको काउंटर कंफर्मेशन हो जाए कि आज जितनी भी चीज़ें मैसेज ऑफ द डे में थी वो कितनी परसेंट आपसे रेजोनेट हुई, और अगर कुछ भी रेजोनेट नहीं होता तो it's okay, it's the reading was not for you. तो देखते हैं जनाब, message of the day, message of the day क्या गाइडेंस आ रही है, क्या मैसेज आ रहा है टैरो के थ्रू, यूनिवर्स के through. Message of the day क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं आज। Message of the day, ten of wands, wheel of fortune, queen of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Leo, Aries, Leo, Sagittarius, and bottom of the deck ace of cups. Very nice. Overall energy बड़ी रिस्पेक्ट की है आज, बहुत रिस्पेक्टफुल एनर्जी आज आपकी। आज आप किसी ना किसी के थ्रू काफ़ी प्रेज होंगे, आपकी त-, आपके टूवर्ड्स लोग बड़े रिस्पेक्टफुल होंगे, बहुत ही अनकंडीशनल रिस्पेक्ट और अनकंडीशनल लव दिया जाएगा। वैसे तो एस ऑफ कप्स सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत का कार्ड होता है, लेकिन ये आग आया क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के साथ है। एक ऐसी फेमिनिन एनर्जी जो कि इंडिपेंडेंट है, ग्रोथ ओरिएंटेड है, सेल्फ सफिशेंट है, कोई डिपेंडेंट नहीं है, अपनी लेगेसी, अपनी अर्निंग, अपनी सेविंग्स पर काम करती है, खुद की भी ग्रोथ, अ, पे वर्क करती है और पब्लिकली अपने सराउंडिंग में भी जितने लोग हैं उसकी ग्रोथ पे भी काम करती है। तो ओवरऑल एस ऑफ कप्स के साथ it is a big surety, it's a big confirmation कि आज आपकी पजीराई होगी। आज कोई सामने से अगर आपकी हौसला अफजाई और आपकी तारीफ़ ना करे तो यकीनन आपकी एफ़र्ट को रिकग्नाइज़ करेगा, आपकी कोशिशों को, आपकी सर्विसेज को रिकग्नाइज़ करेगा, चाहे वो घर से रिलेटेड हो या काम से रिलेटेड हो। ऑन दी अदर पार्ट में देखूं तो जितना आपने अब तक अपनी लाइफ में जितनी सारी जिम्मेदारियों के साथ आपने तमाम कामों को संभाला है, with the ten of wands, एक साइकिल है जो आपने अपनी लाइफ का कंप्लीट किया है और एक साइकिल है जो अब आपकी लाइफ का चेंज हो रहा है।
which is towards your luck. सबसे इंपॉर्टेंट बात, which is towards your luck. आज आपको अपने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में आज आपको बहुत बड़ा चांस मिलेगा with the wheel of fortune. जिस तरह के आप पर्सन हैं, आप जितना सेलेक्टेड वर्ड्स और चॉइस ऑफ वर्ड्स और अच्छे टाइमिंग्स के साथ, अच्छे थॉट्स के साथ आज आप अपने आप को जितना शोकेस करेंगे, जितना सामने लेकर आएंगे, तो कुछ लोग आपको रिकॉग्नाइज करेंगे with the wheel of fortune. आज अपने आप को प्रूव करने का, कन्विंस करने का, अपने आप को, अ, साबित करने का जो है वो दिन है आपके लिए। नो डाउट आपने दिन रात मेहनत की है, नो डाउट आपकी परेशानियाँ, आपकी ज़िम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा हैं जो कि आप अकेले हाथ से लेकर चलते चले आए हैं, और आज के दिन आपकी उन तमाम ज़िम्मेदारियों को, तमाम परेशानियों को एक तरीके से किनारा मिलेगा। जितनी उलझनों में, जितने बोझ में, जितने बर्डन में, जितने स्ट्रेस डाउन आप रहे हैं, उन तमाम चीज़ों को आज एक एज मिलेगा कि आपको लगेगा कि ठीक है, this is fine, ये इसी तरीके का प्रोसेस होता है। और आज अगर आप एक तरीके से मुड़ कर देखते हैं कि मेरे पा-, मेरे पास्ट में मेरे साथ कितनी तकलीफ़ें रहीं, मैं कितनी उलझनों का शिकार रहा या रही, और एकदम से आज आपको इतना सराहा जा रहा है, इतना रिकग्नाइज्ड किया जा रहा है, तो आपको लगेगा कि जैसे ये सब परेशानियां परेशानियां नहीं थीं। आपकी तालीम पर, आपकी नॉलेज पर, आपके तजुर्बे पर, आपकी एसोसिएशन पर वैसे तो कोई, जिसे कहना चाहिए ना, कोई बैठा हुआ था, कैन यू सी दिस, कि कोई आपके लक के साइकिल पर ऐसा बैठा हुआ था जो रूल करता है। लेकिन इस वक्त तमाम चीज़ों को, क्योंकि knowledge, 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 हर तरह से आपने एक्सपीरियंशियल लर्निंग को गेन करते करते आज आप जिस पोजीशन पर हैं उसमें डेफिनेटली आज आपकी पजीराई और सराहत बहुत ज़्यादा होगी। आज आपको बहुत ज़्यादा सराहा जाएगा आपकी एफ़र्ट को लेकर, आपकी सिंसेरिटी, आपकी लॉयल्टी को लेकर, ट्रांसपेरेंसी को लेकर। और ये कि जैसे कहते हैं ना कि अपने हक हलाल को, ज-, अपनी रोज़ी रोटी को हलाल किया है, और ये वाकई हकीकतन है बात कि आप अपनी अर्निंग को हलाल और हराम में मुंतकिल कर भी सकते हैं। और अगर आप एक हाउसवाइफ़ हैं, अगर आप घर में रहती हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी हलाल और हरार, हराम चीज़ हो सकती है कि आप घर की ही हाउस होल्ड्स में आप कोई इधर उधर कुछ कर दें चीज़ें, लेकिन जिस तरीके से आपने अपनी लाइफ को और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कैरी किया है, उसमें इंटेग्रिटी और लॉयल्टी को आज बहुत सराहा जाएगा। एक तो ये सिनेरियो बहुत क्लियर नज़र आ रहा है। आपकी तरफ एक अनकंडीशनल लव भी है, किसी की ऑफ़र है, एक वो मोहब्बत जो कि ओवरऑल होनी चाहिए, आपको, आप डिज़र्व करते हैं, आपको मिलनी चाहिए, वो बिल्कुल क्लियर नज़र आ रही है कि आज सेंटिमेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ें आपके फेवर में हैं। आज सेंटिमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ें आपके लिए आपकी तरफ आएंगी। आपको कोई बहुत रिस्पेक्ट के अलावा कोई आपसे एसोसिएट होना चाहेगा कि वो मटेरियल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ना आए, लेकिन मोहब्बत के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी तरफ आए। जैसे बहुत छोटे-छोटे से जेस्चर होते हैं, कोई आपको याद करते करते एकदम से आपके लिए बहुत मोहब्बत और बहुत खिंचाव महसूस करे, वो एक अनकंडीशनल लव की मिसाल है, एक साइन है ये। तो ओवरऑल अगर देखा जाए, लक आज आपके साथ है। With the wheel of fortune today is a day to prove yourself and to come up. कुछ बहुत सारे लोग आपके मुतालिक जो किसी और के अल्फाज से सुनते हैं, आज आप ख़ुद अपने तई उन लोगों को प्रूव कर सकते हैं कि आप बहैसियत इंसान ख़ुद किस तरह के हैं। कोई आपके बारे में कुछ कोट करके किसी को कुछ बताए, but now with the wheel of fortune अगर आज आपका किसी के साथ आमना सामना होगा तो दे विल डेफिनेटली प्रेज के आपके ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं and you are doing very well and this is the way, this is the pride, ये तरीक़ाकार होना चाहिए, यही भरम होना चाहिए और यही ग्रेस होना चाहिए चीज़ों को आगे लेके चलने का। Today the luck is on your side. और मुझे ये भी लग रहा है कि शायद आपको कोई बोनस मिल सकता है, आपका कोई बोनस कंसिडर कर सकता है। और अगर आपके कोई पैसे कहीं अटके हुए थे जो कि आपने कहीं इन्वेस्ट किए हुए और उनको निकलवाना बहुत मुश्किल है, तो आज हो सकता है कि आपको कहीं से कोई क्लू या कोई हिंट मिले कि भाई इनको ना इतने पैसे दे दो, इनके जो इतने बनते हैं इनको देकर फ्री करो, रिलीज़ करो। बिकॉज़ कहीं ना कहीं आप के बारे में अगर कोई कहीं कोट करता था तो आज अगर आपकी किसी से दूबदू मुलाकात होगी तो जो थर्ड पार्टी है या जो सेकंड पार्टी है जिनकी डीलिंग होती है किसी के थ्रू, वो आपसे मिल के कन्विंस होंगे। तो आज आपको ख़ुद भी फील होगा कि यार मैंने जितनी लाइफ में टफनेस देखी है, हार्डशिप्स देखी हैं, आज मुझे इस छोटी सी थपकी और छोटी सी हौसला अफजाई से बहुत हिम्मत मिली। And then you will be more vibrant and then you will be more dynamic. तो this is something very interesting. And yes, किसी ऐसे इंसान की तरफ से भी आपको मोहब्बत का सिग्नल मिल सकता है जो कि बिल्कुल होपलेस हुआ हुआ है और आपको ख़ुद भी नहीं अंदाज़ा कि इस साइड से आपको ये अनकंडीशनल लव ऑफ़र आएगी, क्योंकि आपने बहुत हद तक, बहुत अरसे तक अब आप उन चीज़ों को नहीं देखते जहाँ पर आपको उम्मीद होती है। जो चीज़ें गुज़र गई, कहीं कहीं आप अपने पास्ट को कैरी कर रहे हैं, शायद इसीलिए आपके आज के दिन की रीडिंग जो है वो टेन ऑफ वॉन्ड से स्टार्ट हो रही है, बिकॉज आपका भी पास्ट बैगेज जो है वो बहुत हैवी है। But these two cups are going to, they will turn into this and then definitely ये चीज़ जो है वो आपको एक एज देगी और इस एज के बाद आपको फील होगा no, it's excessively love in intense and then things will be different. तो आज के दिन अच्छा दिन है। खुदा ताला आपके वक़ार में, आपकी इज़्ज़त में, आपके हौसले में, आपकी खिदमात में और आप जितने भी अमल करते हैं जो कि अपनी फैमिली को रन करने के लिए है, अपनी अर्निंग के लिए है, अपनी ग्रोथ के लिए है, उसमें उसमें अल्लाह ताला आपके लिए सहल के मामलात करे। आज का दिन आपके लिए अच्छा गुजरे। आज मंथ का लास्ट डे है, थर्टीएथ ऑफ नवंबर। नया दिन, नया महीना, आखिरी महीना साल का जो कल का होगा वो कल शुरू होगा और आज का दिन जो है वो आपके लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स के साथ आए। आमीन। Bye bye.